So hello friends, welcome back to my channel Trader Shifu. और आज के इस वीडियो में हम करने वाले हैं विक रीडिंग। तो मैं आज की वीडियो में विक रीडिंग को इतना सिंपल कर दूंगा कि कोई भी बिगिनर या प्रो लेवल का ट्रेडर दोनों ही इस नॉलेज को यूज़ कर सकते हैं और बाइनरी मार्केट में जो एक विक रीडिंग होती है उसको इम्प्लीमेंट करके यहाँ पे सीखना शुरू कर सकते हैं। एक बिगिनर के तौर पे आपको विक रीडिंग में सिर्फ दो ही बातों को फॉलो करना होता है, वो मैं आपको इसी वीडियो में बता देता हूँ, ठीक है। और ये बातें एडवांस है, ऐसा नहीं है कि बिगिनर लेवल बोल रहा हूँ मतलब ये सिर्फ बिगिनर के लिए है, ये बहुत ही ज़्यादा एडवांस नॉलेज है, इसलिए मैं आपको इसको एकदम प्रॉपर और ईजी वे में समझाना चाहता हूँ। सो वीडियो को स्टार्ट टू एंड पूरा देखना ताकि आप इसको डिटेल में प्रॉपर समझ पाओ। सो let suppose जैसे ये कैंडल बनी, ठीक है। अब इस कैंडल में अगर विक बनेगी तो वो कौन से बनेगी, ऊपर से या नीचे से। लेकिन let suppose अब मैं आपको बताऊं, यहाँ पे बनी है विक, ठीक है। अब इस कैंडल की ऊपर वाली विक बनी है और नीचे वाली विक भी बनी है। अब ऊपर वाले विक आपको क्या इंडिकेट करती है, ऊपर वाले विक आपको इंडिकेट करती है कि मार्केट में जो सेलर्स हैं वो कितने ज़्यादा हैवी है, मतलब वो कितने ज़्यादा है, उनका एग्रेसिव कितना है। जैसे आप देखोगे ये जो कैंडल है इसकी विक बड़ी बनी है, मतलब कि जो सेलर्स हैं वो ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है। तो उसके बाद में आप देख सकते हो मार्केट में एक डाउन ट्रेंड शुरू हो चुका है। Then आप अगर यहाँ पे नोटिस करोगे ये जो विक बनी है यहाँ पे जो बाइंग का प्रेशर है वो आपको दिखेगा, मतलब नीचे वाले विक आपको क्या इंडिकेट करती है, जो बाइंग का प्रेशर है वो कितना है और ऊपर वाले विक जो सेलिंग का प्रेशर है वो कितना है। मैं आपको चाहता हूँ ईजी वे में समझाऊँ, तो जैसा मैं बोल रहा हूँ उसके साथ आप भी बोलो या इस बात को नोटिस करो, ठीक है। वीडियो को प्रॉपर फोकस के साथ देखो ताकि आप एक ही बारे में वीडियो को प्रॉपर समझ जाओ। सो ऊपर वाले विक आपको सेलिंग का और नीचे वाले विक आपको बाइंग का इंडिकेट कर रही है, ठीक है। अब आपको इसमें दो की लेवल का पता होना ज़रूरी है। जैसे अगर मार्केट ऊपर से सेलिंग आ रही है तो सेलिंग कौन से पॉइंट्स आई है। लेट सपोज हमने यहाँ पे ड्रॉ किया है हॉरिजॉन्टल लाइन को, पहले यहाँ पे विक से यहाँ से सेलिंग आई, ठीक है। तो हम जहाँ पे विक का लेवल था वहाँ पे एक हॉरिजॉन्टल लाइन को ड्रॉ कर लेंगे। Then जो एक बाइंग का प्रेशर आया उस पॉइंट पे भी हॉरिजॉन्टल लाइन को हम ड्रॉ कर सकते हैं। इससे क्या होगा, हमको ये पता चल जाएगा कि किस पॉइंट को टच करने से मार्केट में सेलर्स एक्टिवेट हुए हैं या किस पॉइंट को टच करने से मार्केट में बायर्स एक्टिवेट हुए हैं, जिससे हम जो नेक्स्ट ट्रेड है वो हम यहाँ पे प्लेस कर पाएंगे और हमारे जो ट्रेड है उसको हम विन कर पाएंगे। सो, वो बैकग्राउंड में कोई नॉइज़ आ गया था, that's why मुझको वीडियो को एक बार के लिए स्टॉप करना पड़ा। सो I hope आप ये तो समझ चुके हो ऊपर वाले विक और नीचे वाले विक आपको क्या इंडिकेट कर रही है, ठीक है। और किस पॉइंट से सेलिंग और बाइंग का प्रेशर आ रहा है वो भी मैंने आपको क्लियर कर दिया है। लेकिन अब इसको बाइनरी मार्केट में कैसे यूज़ करना है और एक जो प्रॉपर रेंज होती है वो भी आपको प्रॉपर समझना ज़रूरी है। सो, आपको एक कैंडल के बारे में मैंने बता दिया, अब जो अलग अलग विक बनती है मैं अब उसके बारे में आपको बताता हूँ। लेट सपोज मार्केट में अगर कोई विक बन रही है, जैसे फर्स्ट ये कैंडल बनी, अब इसकी ऊपर वाले विक और नीचे वाले विक अगर दोनों इक्वल है, मतलब ये जो कैंडल बनी है उससे आप ये नहीं जज कर सकते कि मार्केट में आपको नेक्स्ट ट्रेड कौन सी प्लेस करनी है। तो उसके लिए आपको क्या करना है, अगर इस कैंडल से पहले जो ये कैंडल बनी है जिसके ऊपर वाली और नीचे वाली इक्वल है, तब आपको देखना है कि मार्केट ने बैक में कैसे मूव किया है। अगर मार्केट एक जोन में है, ठीक है, जैसे मार्केट अगर एक स्टेक एरिया में है, जो आप सभी को पता है, एक जो रेंज मार्केट होता है, स्टेक मार्केट होता है, या जहाँ पे कलर पैटर्न फॉर्म होता है, अगर वैसे मार्केट में है तो आप वहाँ पे कलर पैटर्न को यूज़ कर सकते हो जो रेड ग्रीन का सिंपली बन रहा है, ठीक है। या फिर आप अगर मार्केट, ये तो मैंने आपको बता दिया रेंजी मार्केट का। अब अगर मार्केट एक ट्रेंड में है, जैसे आप यहाँ पे देखोगे यहाँ पे मार्केट एक ट्रेंड में है और मार्केट ने क्या किया, ऐसी कैंडल बना दी जिसकी ऊपर वाली और नीचे वाले विक दोनों इक्वल है, ठीक है। यहाँ पे ये थोड़ा बहुत छोटा बड़ा हो सकता है, लेकिन तो भी ये आप देखोगे मोस्टली इक्वल है, तो आप यहाँ पे एक बाइंग में जा सकते हो और ट्रेड को विन कर सकते हो। और इस पॉइंट पर आपको क्या देखना है कि मार्केट में जो इससे पहले वाली कैंडल बनी है उसने क्या किया, इस ऊपर वाले पॉइंट तक जाके आई है। मतलब आप यहाँ पे ये भी लॉजिक लगा सकते हो कि इस पॉइंट से सेलिंग आई है मार्केट में, ठीक है। तो अब जो बायर्स है उनको इस पॉइंट तक तो जाना ही होगा, मतलब इस पॉइंट से सेलिंग आई है, मतलब इस पॉइंट तक बायर्स जाके आ चुके हैं, तभी इस पॉइंट से सेलिंग आई है, ठीक है। मैं एक बार वापस बोल देता हूँ और ईजीली बोल देता हूँ। लेट सपोज मार्केट में ये जो कैंडल बनी है उसके बनने के पीछे का लॉजिक समझो। कैंडल कैसी बनी होगी, कैंडल यहाँ पे ऐसे बनी, ठीक है, फिर मार्केट ऊपर गया, ऊपर गया, ऊपर गया। इस पॉइंट से क्या हुआ, इस पॉइंट से मार्केट में सेलिंग आई, मतलब इस पॉइंट तक पहले बायर जा चुके होंगे तभी इस पॉइंट से सेलर्स आए हैं। तो फिर सेलर्स आए और वो मार्केट को नीचे लेके चले गए, लेकिन एक बार के लिए तो इस पॉइंट तक बायर्स गए थे, इस पॉइंट तक। तो अब जब मार्केट फिर से इस पॉइंट तक जा सकता है, क्यों? क्योंकि मार्केट अभी एक ट्रेंड को फॉलो कर रहा है। तो ट्रेंड में आपको क्या करना है, अगर मार्केट डोजी बनाए तो आपको कंटिन्यू में जाना है, मतलब ऊपर वाली और नीचे वाली विक अगर इक्वल हो तो आपको कंटिन्यूज में जाना है। और आपको एक बात और नोटिस करना है कि बैक में मार्केट ने मतलब एक इम्पल्सिव वे में सेलिंग आई हो, ताकि बैक में कोई लेवल ना हो, ठीक है। I hope आपका ये पॉइंट क्लियर हो चुका होगा। अब ले अब हम चलते हैं सेकंड पॉइंट पे। फर्स्ट मैंने आपको बता दिया कि अगर ऊपर वाली और नीचे वाली विक इक्वल है तब आपको कैसे ट्रेड करनी है। लेकिन अब अगर हम समझते हैं, और मैं आपको प्रॉपर ये भी बता रहा हूँ कि रेंजी मार्केट में और एक जो ट्रेंडी मार्केट होता है दोनों में कैसे इसको अप्लाई करना है। सो आई होप आप, या तो वीडियो बहुत ही ज़्यादा लंबा हो जाएगा, दैट्स वाई मैं आज आपको इसी पॉइंट को क्लियर करता हूँ। देन इसकी मैं प्लेलिस्ट बना दूंगा जिसमें हमारे पॉइंट को डिटेल में समझेंगे। आज हमने क्या समझा कि ऊपर वाले विक और नीचे वाले विक अगर इक्वल हो और वो अगर ट्रेंड को फॉलो करे तो आपको वहाँ पे क्या करना है, कंटिन्यूस में जाना है। और अगर रेंज में हो तो आपको कलर पैटर्न या जो एक सेलिंग का प्रेशर होता है या बाइंग का प्रेशर होता है उसके अकॉर्डिंग चलना है। मतलब मार्केट में पहले जो ट्रेंड था वो कैसा था, जैसे आप यहाँ पे नोटिस करोगे यहाँ पे अभी जो ट्रेंड है, अभी यहाँ पे कोई ट्रेंड नहीं है, अभी यहाँ पे कलर पैटर्न बन रहा है। लेकिन पहले मार्केट में क्या ट्रेंड था, बाइंग का था। तो अब अगर किसी भी कैंडल की नीचे वाले विक अगर बड़ी बनेगी तो हम यहाँ पे बाइंग में जा सकेंगे। आई होप आप प्रॉपर समझ लोगे। या कोई डोजी भी बनेगी, जैसे अभी मैंने आपको बताया था ऊपर वाली और नीचे वाली विक अगर इक्वल बनी तो हम यहाँ पे बाइंग में जाने की कोशिश कर सकते हैं, जो हम ट्रेड को विन भी कर सकते हैं। सो अब मैं उसी के अकॉर्डिंग ट्रेड भी प्लेस करूँगा और आपको प्रॉपर समझाऊंगा अभी। ओके, सो यहाँ पे आप देखोगे यहाँ पे कोई डोजी बनी नहीं है बेसिकली, यहाँ पे आप यहाँ पे देख सकते हो।
यहाँ पे मार्केट में सेलिंग आना शुरू हुई, ठीक है। ये क्या बनी, एक डोजी बनी। डोजी मतलब जिसकी ऊपर वाली और नीचे वाली विक यहाँ पे इक्वल है। आप देखोगे मोस्टली ये इक्वल है, तो यहाँ पे आप कंटिन्यूस में जा सकते थे और एक ट्रेड को विन कर सकते थे। लेकिन आपको जैसा मैंने बोला था कि बैक में आपको लेवल्स देखने हैं, यहाँ पे इस पॉइंट पे लेवल था और इस पॉइंट पे लेवल था। अब यहाँ से बाइंग का प्रेशर क्यों आया है, क्योंकि यहाँ पे gap up and gap down का लेवल है। तो ये आपको खास करके अवॉइड करना है gap up and gap down का लेवल, क्योंकि ये नॉर्मल लेवल से दस गुना ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होते हैं। तो आप इसके अकॉर्डिंग अगर एस एन आर को ड्रॉ करके ट्रेड करोगे तो भी आप विन कर सकते हो। सो अब यहाँ पे डोजी बनी है तो मैं यहाँ पे दो से तीन ट्रेड प्लेस कर सकता हूँ बाइंग में। अगर ये डोजी बनेगी, ओके, सो यहाँ पे ये डोजी बनी नहीं है। अब देखते हैं यहाँ पे ये कैंडल कैसे बनती है। ओके, सो मैंने यहाँ पे दो ट्रेड प्लेस कर दिए बाइंग साइड में। अब यहाँ पे एक लॉजिक लगाना, ठीक है, क्योंकि मैं जो ट्रेड करता हूँ वो कभी भी एक पैटर्न पे या किसी भी सिनेरियो पे नहीं करता, मैं प्रॉपर अपना लॉजिक भी लगाता हूँ। लेट सपोज जैसा मैंने आपको बोला ऊपर वाली और नीचे वाली विक अगर इक्वल बनेगी तो आप वहाँ पे कंटिन्यूस में जा सकते हो। यहाँ पे ट्रेंड क्या है, यहाँ पे ट्रेंड है बाइंग का, तो आप यहाँ पे कंटिन्यूस में जा सकते हो, मतलब यहाँ पे आप जा सकते हो बाइंग में, ठीक है। अब लेट सपोज अगर यहाँ पे जैसे मैंने आपको ये स्ट्रेटजी बता दी और इसके अकॉर्डिंग आपको बाइंग में जाना है, लेकिन अब अगर मैं आपको क्या बोलूँ कि यहाँ पे अगर कलर पैटर्न भी बने, जैसे यहाँ पे ग्रीन रेड ग्रीन, तो उसके अकॉर्डिंग भी हमको बाइंग में जाना है। मतलब हमारे पास कितनी कंफर्मेशन आ चुकी है, दो। ओके, और जब हमारे पास किसी भी ट्रेड में ज़्यादा कंफर्मेशन आती है, मतलब हमारी जो एक्यूरेसी है वो यहाँ पे ऑटोमेटिक बढ़ जाती है। सो अगर एक्यूरेसी बढ़ेगी तो आपकी जो विनिंग के चांसेस है वो यहाँ पे ज़्यादा हो जाएंगे, क्योंकि किसी भी एक पैटर्न को फॉलो करने से अच्छा है कि आप उसके पीछे का लॉजिक प्रॉपर समझो। तो मैं इसीलिए ट्राई करता हूँ कि विक रीडिंग और कैंडल रीडिंग को आपको प्रॉपर नॉलेज दूँ, जिससे आपको प्रॉपर सीखने को मिले। अब यहाँ पे देखोगे तो जैसा मैंने आपको बोला था gap up and gap down का लेवल हंड्रेड टाइम ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होता है, और वही यहाँ पे हुआ भी है। यहाँ पे आप देख सकते हो दोनों ट्रेड हमने विन कर लिए, इतनी है ये अच्छी शॉर्ट शॉर्ट स्ट्रेटेजी। और यहाँ पे अब आप देखोगे, यहाँ पे मैं एक और स्ट्रेटेजी आपको बता रहा हूँ। यहाँ पे मैंने जैसा आपको बोला था कि gap up and gap down का लेवल हंड्रेड टाइम, मतलब हंड्रेड तो नहीं बोला था लेकिन टेन बोला था, लेकिन आप उसको हंड्रेड भी काउंट कर सकते हो। यहाँ पे क्या हुआ है, गैप डाउन हुआ है, इसीलिए मैं यहाँ पे रुका था। अगर जो जो लोग ट्रेड करते हैं तो वो यहाँ पे सिंपल सबको पता होगा कि अगर किसी भी कैंडल के ऊपर और नीचे विक नहीं बनती है तो मार्केट वहाँ पे क्या करता है, कंटिन्यू करता है। ये आप सभी को पता है। इस कैंडल का नाम भी आप कमेंट में ज़रूर से बता दो। ये मोस्टली कैंडल होती है मोरोबोजू कैंडल, ऐसा ही कुछ इसका नाम है, ठीक है। अगर किसी कैंडल की ऊपर और नीचे वाले विक नहीं बनती है तो मोस्टली वहाँ पे क्या होता है, कंटिन्यूस में जाते हैं सारे लोग। लेकिन आप अगर इस वीडियो को प्रॉपर देख लोगे तो आप यहाँ पे नहीं जाओगे। क्यों? क्योंकि आप सभी को पता चल चुका है कि यहाँ पे क्या है, गैप डाउन का लेवल है, जो यहाँ पे नॉर्मल लेवल से टेन एक्स ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होता है।
तो यहाँ पे आप वेट करोगे कि मार्केट इस पॉइंट को आप देख सकते हो, जब मार्केट ने इस पॉइंट को टच किया तभी यहाँ पे जो सेलिंग का इंपल्स आप यहाँ पे शुरू से देख सकते हो सेलिंग गई थी इस पॉइंट तक, मतलब यहाँ पे जो सेलर्स हैं वो मार्केट में एक्टिव हैं। और यही मैं आपको अगले जो इसका प्लेलिस्ट का दूसरा वीडियो आएगा उसमें आपको प्रॉपर सिखाऊंगा कि अगर किसी कैंडल के नीचे वाली विक ज़्यादा बनती है लेकिन उसमें आपको सेम टाइम पे एक जो सेलिंग का प्रेशर होता है वो भी ज़्यादा देखने को मिलता है, तो उसके बाद में आप नेक्स्ट सेलिंग में जा सकते हो। लेकिन आपको हर टाइम नहीं जाना है, ये कोई एक मोस्ट सिनेरियो में जहाँ पे सेलिंग का प्रेशर ज़्यादा है, कोई एक जो gap up and gap down के या एस एन आर लेवल के आसपास है, ठीक है, उसको भी हम प्रॉपर डिकोड करेंगे कि वो कैसे बनता है, उसको कैसे पीछे आइडेंटिफाई करना चाहिए। अब ये इसकी विक को कवर करेगी तो लास्ट में भी इसमें एक बाइंग का प्रेशर आ सकता है मे बी। अब देखना आप इसमें क्या होता है। ओके, सो आप यहाँ पे अब एक रिवर्सल में जा सकते हो क्योंकि यहाँ पे कलर पैटर्न भी आपके लिए वर्क करेगा और एक विक को फुलफिल करने का जो लेवल होता है वो भी आपके लिए वर्क करेगा। तो आप यहाँ पे बाइंग में जा सकते हो, लेकिन मैं यहाँ पे जाऊँगा नहीं, लेकिन मैं आपको ये बता देता हूँ, ठीक है। जैसे आप देख सकते हो बाइंग का प्रेशर कितना ज़्यादा आया है क्योंकि यहाँ पे कलर पैटर्न एक जो ट्रेंड है बाइंग का वो भी आपके साथ है और जो एक विक को फुलफिल करता है उसके पीछे भी प्रॉपर लॉजिक लगता है, वो भी मैं आपको प्रॉपर बताऊंगा। और ऐसी जो ट्रेडिंग है वो मैं लाइव भी करता हूँ, सो लाइव में भी जाके ज़रूर से जुड़ जाना। पर डे हम टेन पी एम को लाइव आते हैं, मतलब रात को दस बजे। सो दस की साढ़े दस या ग्यारह भी बज सकती है, लेकिन मैं ट्राई करता हूँ कि लाइव आऊँ। अगर quotex में कोई बग नहीं है, quotex एकदम सही मूव कर रहा है, तो मैं डेफिनेटली लाइव आता हूँ, वहाँ पे ट्रेड करता हूँ, आपको सिग्नल भी देने की कोशिश करता हूँ। लेकिन मोस्टली हमारा फोकस रहता है एजुकेशन पे, ठीक है। तो जल्दी से जाके टेलीग्राम में जुड़ जाओ क्योंकि जो भी अपडेट होता है वो यूट्यूब की कम्युनिटी में डालना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल है। तो जल्दी से जाके TELEGRAM GROUP में ज्वाइन हो जाओ ताकि वहाँ पे आप भी डेली बेस पे जो लाइव स्ट्रीम होती है उसके लिए अपडेट रह पाओ, ठीक है, ताकि आपको नॉलेज मिले। और नॉलेज मिल गई तो आप पैसा तो ईजिली बना लोगे। तो जैसे मैंने आपको देखो ट्रेड तो हमने एक ही की है, लेकिन मैंने आपको जो स्ट्रेटेजीज होती है उनके पीछे क्या लॉजिक लगता है वो मैंने आपको प्रॉपर गाइड किया है, ठीक है। एक स्टॉक मार्केट में उसको कैसे यूज़ करना चाहिए और एक ट्रेंडी मार्केट में उसको कैसे यूज़ करना चाहिए। ज़्यादा एक्यूरेसी आपको कब मिलेगी, जब आप उसको एक ट्रेंड में फॉलो करोगे, ठीक है। और यहाँ पे gap up and gap down का लेवल भी है, तो मैंने आपको अभी क्लियर कर दिया था, जो एक नॉर्मल एस एन आर से टेन टाइम स्ट्रॉन्ग होता है। तो आपको क्या करना है, आपको करना है वेट कि वहाँ पे क्या हो सकता है। तो आप देखोगे जब इसको टच किया तभी मार्केट में सेलिंग आई थी, ओके। और यहाँ पे क्या होता है, यहाँ पे एक कलर पैटर्न भी था, red green back to back, जब दो रेड बनते हैं तो आपको ग्रीन में जाना चाहिए। तो आज एक ही वीडियो मैंने आपको तीन से चार ऐसी स्ट्रेटेजीज बता दी है जिससे आप इजीली अपने मंथली टारगेट भी अचीव कर सकते हो। और यहाँ पे मैंने आपको दो ट्रेड यहाँ पे लेके भी दिखा दी जो आप पे हंड्रेड परसेंट विन हो चुकी है, वो भी डीप विन।
ओके, सो आई होप आपको आज भी कुछ ना कुछ सीखने को मिला होगा। और जल्दी से जाके TELEGRAM GROUP में ज्वाइन हो जाओ, क्योंकि लाइव स्ट्रीम से आपको जो साइकोलॉजी होती है वो भी सीखने को मिलेगी, इमोशन कंट्रोल मैं कैसे करता हूँ, कौन सी जगह मैं ट्रेड करता हूँ, और लाइव मार्केट में आपको प्रॉपर बताता हूँ कि कौन से पेयर में आपको ट्रेड करना चाहिए, कौन से में नहीं करना चाहिए। सो जल्दी से जाके ज्वाइन हो जाओ। और आप यहाँ पे देखोगे अभी भी इसमें सेलिंग का प्रेशर आपको दिख रहा है, लेकिन एक और बात भी आपको बता देता हूँ कि अगर आप बाइनरी ट्रेडिंग में न्यू हो या एडवांस लेवल की नॉलेज रखते हो, फिर भी आपको कभी भी एक स्ट्रेटेजी पे भरोसा नहीं करना चाहिए। तो इसीलिए मैंने अपना एक और वीडियो बना रखा है जहाँ पे मैंने आपको मल्टीपल कंफर्मेशन स्ट्रेटेजी का वीडियो है वो, जिसमें आपको प्रॉपर गाइड कर रखा है कि दो तीन चीज़ों को कंबाइन करके कैसे एक ट्रेड प्लेस करते हैं। तो उस वीडियो का लिंक या उस वीडियो आपको लेफ्ट साइड में दिख जाएगा, तो उस पर जाके एक बार टैप कर लो और हम मिलते हैं डायरेक्ट उसी वीडियो में। ओके, सो आई होप आपको आज भी कुछ ना कुछ सीखने को मिला होगा। So okay friends, thanks for watching.